हेलो, मेरा नाम है सागर और आपका फिर एक बार स्वागत है Sagar On Wheels में। मुझे उम्मीद है आपने पार्ट वन और पार्ट टू देख लिया होगा और आज पार्ट थ्री में हम जा रहे हैं SOFT और HARD टायर्स की तरफ कि टायर्स की रचना कैसी है। यहाँ पे जो हम SOFT और HARD टायर्स के बारे में बात कर रहे हैं ये रिलेटिव है, यानी कि ये कोई दो टायर्स को एक दूसरे से कंपेयर करने के लिए है। जैसे कि मेरे पल्सर में स्टॉक टायर आया था जैपर एस और मैंने बाद में उसे बिठाया रेव जेड एस। तो जो स्टॉक टायर है ये काफ़ी HARD था और उसके कंपैरिजन में रेव जेड एस ये जो मैंने टायर बिठाया ये SOFT था। तो ये जो भी प्रॉपर्टीज़ मैं आगे आपके सामने डिस्कस करने जा रहा हूँ, ये समझ लीजिए कि ये दो टायर्स के बीच में कंपैरिजन है। ऐसा भी हो सकता है कि आपके जो बाइक का स्टॉक टायर हो वो SOFT हो, जैसे कि के टी एम थ्री नाइन्टीज़ में मेट्जलर आता था, लेकिन बहुत लोग उसके बाद में उसमें एम आर एफ बिठाते हैं जो कि उससे कंपैरेटिवली HARD टायर है। तो इस इस केस में आपको फिर से ये सारे प्रॉपर्टीज़ ये दोनों टायर्स के बीच में देखने को मिलते हैं। तो शुरुआत में थोड़ा एग्जाम्पल से बताते हैं दोनों टायर्स काम कैसे करते हैं। तो ये हम जो देख रहे हैं ये थोड़े से माइक्रोमीटर ये लेवल पे हम लोग डिस्कस कर रहे हैं कि आप समझ समझिए ये रोड है और ये टायर है। तो जो SOFT रबर होता है, जो कि एक SOFT रबर टायर है, वो रोड के साथ काफ़ी इंटरलॉक अच्छे से हो पाता है। वही चीज़ अगर आप HARD मटेरियल की देखें तो वो ठीक से लॉक नहीं हो पाता। एग्जाम्पल के लिए हम नॉर्मल इरेजर की बात करते हैं। अगर आप इसके ऊपर वज़न देके इसे आगे पुश करने की कोशिश करें तो आपको काफ़ी ज़ोर लगता है। वही चीज़ आप कोई मार्कर या कोई प्लास्टिक की चीज़ पकड़े तो वो काफ़ी आसानी से बिना ज़ोर लगाए फिसल सकती है, क्योंकि ये मटेरियल HARD है और ये मटेरियल SOFT है। तो टायर्स के बारे में भी कुछ ऐसा ही है। यहाँ पे हम जो कुछ भी डिस्कस कर रहे हैं वो स्ट्रीट टायर्स के बारे में, ना कि रेस वाले टायर्स के लिए, क्योंकि रेस के टायर्स बहुत ज़्यादा SOFT हो सकते हैं, बहुत HARD हो सकते हैं, क्योंकि वो काफ़ी पर्पस स्पेसिफिक होते हैं और उन्हें एक या दो इस्तेमाल के लिए ही यूज़ किया जाता है। SOFT होने के वजह से ये टायर्स जल्दी वेयर आउट होते हैं, यानी कि ये टायर्स के ऊपर का मटेरियल जल्दी कम होता है। तो SOFT टायर्स में वेयर ज़्यादा होता है और HARD टायर्स में वेयर कम होता है। और वेयर ज़्यादा होने के वजह से आपका टायर कितने किलोमीटर चलता है वो SOFT टायर्स में कम होता है, और HARD टायर्स क्योंकि ये बहुत कम वेयर आउट होते हैं, इनके ऊपर का मटेरियल जल्दी कम नहीं होता, इसके लिए बहुत किलोमीटर चल जाते हैं। रोड ग्रिप की बात करें तो SOFT टायर्स रोड से काफ़ी चिपक के चलते हैं as compare to hard tyres. इसके लिए इनका ट्रैक्शन बेटर होता है, जबकि HARD टायर्स का कम होता है। क्योंकि SOFT टायर्स काफ़ी चिपक के चलते हैं तो उनका रोलिंग रेजिस्टेंस हायर होता है। रोलिंग रेजिस्टेंस हाई होने के वजह से इनमें आपको फ्यूल इकोनॉमी कम मिलती है और इनमें आपको फ्यूल इकोनॉमी, क्योंकि HARD टायर्स का रोलिंग रेजिस्टेंस कम होता है, इसके लिए आपको फ्यूल इकोनॉमी ज़्यादा मिलती है। SOFT होने के वजह से टायर्स पंक्चर काफ़ी आसानी से हो जाते हैं, या रोड पे कोई स्क्रूज़ या कोई कंस्ट्रक्शन का मटेरियल बाहर निकला हो तो SOFT टायर्स बहुत आसानी से कट सकते हैं, मगर HARD टायर्स के लिए ये होना मुश्किल है। कॉर्नरिंग के लिए SOFT टायर्स इसके लिए बेहतर है क्योंकि जो लैटरल फोर्स जो प्रोड्यूस होता है उसको काउंटर करने वाला जो फ्रिक्शनल फोर्स है वो काफ़ी ज़्यादा अवेलेबल होता है आपके पास SOFT टायर्स में, जबकि HARD टायर्स में ऐसे नहीं होता। तो इसीलिए अगर आप HARD टायर पे कॉर्नरिंग की कोशिश करें तो ज़रूर जल्दी फिसल सकते हैं, क्योंकि SOFT टायर जल्दी ख़राब होते हैं, उन्हें ऑफ रोड के लिए ज़्यादा यूज़ नहीं किया जाता। तो ऑफ रोडिंग के लिए यूजुअली HARD टायर्स को यूज़ किया जाता है। अब हम थोड़े अलग केस सिनेरियो की बात करते हैं। बहुत सारे tyre manufacturers dual compound use करते हैं, जिसमें कि वो जो टायर का सेंट्रल पोर्शन होता है वो HARD बनाते हैं और साइड्स में SOFT बनाते हैं, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम हमारा टायर सेंटर लाइन पे चलता है तो वो वेयर आउट जल्दी तेज़ी से होता है, और अगर आप साइड पे HARD मटेरियल दे तो आपको कॉर्नरिंग या टर्निंग में दिक्कत हो सकती है, आपकी बाइक जल्दी फिसलती है। तो इस केस में ड्यूअल कंपाउंड टायर्स यूज़ होता है, जिसमें जो सेंट्रल पोर्शन होता है वो HARD होता है, आपको आपका टायर काफ़ी किलोमीटर चल जाता है। बट आप जब कॉर्नर्स की बात आती है, जब आप टर्निंग की बात करते हैं, तब आप उतनी आसानी से कर सकते हैं क्योंकि वो उसके एजेस SOFT है। अब ड्यूअल कंपाउंड की हमने बात कर ली, अब हम बात करने वाले हैं Asymmetric Tires के बारे में। तो स्पेसिफिक पर्पज़ जैसे कि रेसिंग में Asymmetric Tires बहुत बार यूज़ होते हैं, जिसमें कि टायर का एक साइड HARD होता है और दूसरा साइड SOFT होता है। फॉर एग्जांपल ये क्लॉकवाइज सर्किट है। जब आप क्लॉकवाइज सर्किट पे चलाते हैं तो राइट टर्न्स बहुत आते हैं, तो राइट टर्न्स बहुत आने के वजह से आपका जो टायर का राइट पोर्शन है इस पे स्ट्रेस ज़्यादा पड़ता है। स्ट्रेस ज़्यादा पड़ने की वजह से क्या होता है कि टायर जल्दी वेयर आउट होता है और राइड और राइडर को स्लिपिंग महसूस होता है। तो इसके लिए टायर की एक बाजू को HARD बनाया जाता है और जो दूसरी साइड है उसे SOFT ही रखा जाता है, क्योंकि SOFT जल्दी वेयर आउट होता है, इसलिए पूरा टायर कंस्ट्रक्शन SOFT नहीं बनाया जा सकता। राइट टर्न्स के वजह से राइट हैंड साइड HARD बनाई गई है और लेफ्ट हैंड टर्न्स पे आप अपने SOFT टायर का मज़ा उठा सकते हैं।
तो ये रेस ट्रैक वाले सिनारियोज तो बहुत ही स्पेसिफिक है, क्योंकि ये तो टायर सिर्फ एक या दो बार ही यूज़ करते हैं, तो ये स्ट्रीट टायर्स के लागू नहीं होता। और रेस ट्रैक के टायर्स तो बहुत ज़्यादा SOFT होते हैं, बाइक्स को टायर ज़मीन पे रखा भी नहीं जाता क्योंकि वो डिफॉर्म होते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही वीडियो आते रहेंगे, देखते रहिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा ज़रूर लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए आप और क्या नया सीखना चाहते हैं, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।